नमस्कार खबर जरा हटके में एक बार फिर से आपका स्वागत है और आज हम आपको लेकर चिरता है कि ऐसी शादी में जहां बाराती थे देवता और शादी हुई थे लक्षुमी और विश्णू की डेस्टिरेशन और थीम वेडिंग का क्रेज जिन्दनों ट्रेंड में हैं सेलिबरिटीज ऐसे कामों में सबसे आगे होते हैं लेकिन आंदरप्रदेश के एक कपल ने इस मामले में सब को मात दे दी इस कपल की थीम की चर्चा पूरा देश कर रहा है क्योंकि इस शादी में खुद भगवानों ने अपने उपस्तिती दर्ज कराई गौड थीम पर हुए शादी में दूलने जहां देवी जैसे लक्षुमी का रूप धारण किया था दूले मिया विष्टु भगवान के रूप में नजर आए दोनों ने इसी रूप में साथ फेरे लिए यहां तक तो ठीक है लेकिन इनके माता पिता और शादी में आये महमानों ने भी देवी देयोता जिससे कपड़े पहने हुए थे यह शादी अंदरपरदेश के तुनुक के निकट मुकामबला के काश्रम के गौड में श्रिदर स्वामी की बेटी की थी लड़की के पिता श्रिदर स्वामी ने कहा कि हम सनातन धर्म को मानते है और उसमें शादिया ऐसी ही होती है उन्होंने कहा कि हर शादी में कन्यादान के वक्त दुलहन को लक्षमी का स्वरूप माना जाता है इसलिए उनकी बेटी शादी में लक्षमी बनी थी गौर्थिम की एनों की शादी इन दिनों सोशल मेडिया पर धूम बचा रही है